आगे बढ़ते हैं बड़ी खपर आपको बता दे प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी संसकार धानी आ सकते हैं कि जून को यूग दिवस के मौके पर पीम मूदी का जवलपुर दौरा हो सकता है वासुदेव कुटम बकम तीम पर यूग दिवस मनानी की तैयारी की जारी है हाले कि अभी तक इसके आधिकारिक पुष्टी नहीं हुई है जानकारी मिल रही है कि इस हफ्ते में इसे लेकर ओफिशिल अनौसमेंट हो सकती है आधिकारिक पुष्टी हो सकती है मनुसानी जी फॉन लाइन पर जोड़ गए है मनुसानी जी क्या कुछ जानकारी 21 जून को पियम मुदी आ सकते हैं जवलपूर देखें एक अपते से चर्चा है बड़ी की जिसे की पुष्टी नहीं मुदी इस बार जो योग दिवस है पिस योग दिवस जोसे कुछ दुनिया में पिदानमंती बने के बाद योग को पहचान दिलाई है पिदानमंती मुदी ने लेकिन इस बार वो बोपाल ना छोड़कर बलकि राजधानी संसकार रहारी जवलपूर में इसकी शिरुवायत कर सकते हैं जवलपूर में आएंगे और योग दिवस के मौके पर बसुदेव पुटमकम की तरच पर वहां एक बड़े कारिकम में हिस्सा लेंगे चर्चा ये भी थी कि इन दौर भी उनको जाना है लेकिन लगवग यह मानकर चलिए कि जवलपूर का उनका दोरा तया होने जा रहा है दो-चार दिन में सायद अधिकारिक तोर पर पुष्टी भी हो जाएगी लिकन अपने आप में बड़ी बात है कि यदि योग दिवस को जवलपूर यानि संसकार धानी में मना रहा है तो इसके पीछे बहुत पारी चीज़ है महा कोशल को भी देखना है 2023 भी सामने है 24 भी स और महा कोशल से पिछली बार बहुत अच्छा साथ नहीं मिलाता बार्सी जनता पार्टी को तो चुनावी नजरिये से भी इसको देखा जा सकता है लेकिन संसकार धानी जवरपूर आएंगे योग दिवस के मौके पार शुक्री आपका मनुजी जानकारी साजा करने के